नमस्कार दोस्तों, स्वागत है daily Study में। आज मैं कंप्यूटर से संबंधित 10 महत्वपूर्ण प्रश्न भी पूछूंगा और उसका उत्तर भी बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट, कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं ए क्रोमियम से, बी आयरन ऑक्साइड से, सी सिल्वर से या डी सिलिकॉन से। ऑप्शन डी सिलिकॉन से। नेक्स्ट, इनमें से कौन ऑप्टिकल मेमोरी है? A bubble memories, B floppy disk, C CD RAM या D core memories. Option C CD ROM. Next, computer की क्षमता है ए निम्न, बी उच्च, सी सीमित या डी असीमित। ऑप्शन सी सीमित। नेक्स्ट, BIOS का पूर्ण रूप क्या है? A basic input output service, B basic inner output system, C better input output service या D basic input output system. Option D basic input output system. Next, Pacman नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना था? ए बैंक, बी शेयर बाजार, सी खेल या डी पुस्तक प्रकाशन। ऑप्शन सी खेल। नेक्स्ट, प्रथम गणना यंत्र है A calculator, B difference engine, C abacus या डी घड़ी। Option C abacus. Next, किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? A John Mauchly, B Blaise Pascal, C Howard Aiken या डी इनमें से कोई नहीं। Option C Blaise Pascal. Next, विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? ए 1981, बी 1980, सी 1976 या डी उन्नीस सौ पंचानवे। ऑप्शन सी 1976। नेक्स्ट, किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट होता है? A plotter, B laser printer, C dot matrix printer या D line printer. Option D line printer. Next, इनमें से कौन रैम नहीं है? A P RAM, B D RAM, C flash या D S RAM.
Option A P RAM. तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इस तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you, thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में।